नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में हम water reclamation reuse, water reclamation reuse पे एक बार हम आ, कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस भी किए थे, उसमें 10-12 क्वेश्चन हम डिस्कस किए थे दोस्तों। आज हम उससे ज़्यादा कुछ और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ओके, तो जो कुछ क्वेश्चन बचा हुआ है वाटर reclamation reuse से, ओके, आज हम वो क्वेश्चन सारा देखेंगे और साथ ही साथ जो इसके पीछे कॉन्सेप्ट वगैरह है दोस्तों, साथ ही साथ उसको भी हम पढ़ते जाएंगे। ओके, ताकि ताकि आपका जो टॉपिक है और क्लियर हो जाए। ऑल राइट, तो आइए स्टार्ट करते हैं कुछ क्वेश्चन से। देखिए वाटर reclamation reuse से ही उसी पे बेस्ड सारा क्वेश्चन रहेगा। फर्स्ट है, which of the following issue can be resolve by artificial recharge technique. तो आर्टिफिशियल रिचार्ज टेक्निक के माध्यम से, आर्टिफिशियल रिचार्ज टेक्निक के माध्यम से आप कौन सा मतलब इशू, किस प्रॉब्लम को आप रिजॉल्व कर सकते हैं, मतलब सॉल्व कर सकते हैं। ओके, फर्स्ट है to enhance the sustain sustainable yield in areas where over development has depleted the aquifer. To enhance the sustainable yield मतलब आप उस सस्टेनेबल यील्ड को बढ़ा सकते हैं उस एरिया में जहां पर ओवर डेवलपमेंट के कारण, अधिक विकास के कारण जो हमारा डिप्लीटेड द एक्वीफर। देखिए दोस्तों, एक्वीफर एक नया टर्मिनोलॉजी है, इसको समझना आप जरूरी हो जाएगा। देखिए पहले समझते हैं एक्वीफर क्या होता है। तो आप जानते हैं दोस्तों, जो हम लोग चाहे ट्यूबवेल से या पंपिंग करके हम ग्राउंड वाटर जो निकालते हैं, तो ग्राउंड वाटर नीचे में कहाँ पर है? रॉक्स के बीच में, जो बड़ा बड़ा चट्टान है नीचे अर्थ के नीचे ग्राउंड वाटर जो वहाँ पर, वो रॉक्स के बीच में कहीं ना कहीं स्टोर है। वो वो इस उसी स्टोरेज वाटर को जो रॉक्स के बीच में, वह वाटर जो हार्ड रॉक्स के बीच में स्टोरेज है, उसी को हम क्या कहते हैं? एक्वीफर कहते हैं। या जो आप ग्राउंड वाटर कहते हैं दोस्तों, ओके, तो ग्राउंड वाटर जहाँ स्टोर है उसी को हम क्या कहते हैं? एक्वीफर कहते हैं। ओवरऑल ग्राउंड वाटर का के लिए ही टर्मिनोलॉजी, जो बेहतरीन टर्मिनोलॉजी यूज़ किया जाता है एक्वीफर, मतलब दो चट्टानों के बीच में जो स्पेस है वहाँ पर जो मतलब वाटर स्टोर है उसी को हम क्या कहते हैं? एक्वीफर कहते हैं। तो वही है, यदि हम वाटर हार्वेस्टिंग करेंगे आर्टिफिशियल रिचार्ज टेक्निक से, हम अगर वाटर को कंजर्व करते हैं तो ये हमारे जो है एक्वीफर को इन्हांस करेगा, उस वाटर को, और मतलब जो कम हो गया है उसको क्या करेगा, उसमें तेज़ी लाएगा, उसमें वाटर जाके और बहुत ज़्यादा स्टोर होगा। ओके, तो in to enhance the sustainable sustainable yield, ताकि हम फ्यूचर में भी उस वाटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो उसको इन्हांस करेगा बिल्कुल, क्योंकि ओवर डेवलपमेंट के कारण बहुत ज़्यादा वाटर को नीचे से निकाला गया है, कोई बोरिंग करवा लेते हैं, कहीं ट्यूबवेल से पानी निकाला जाता है, जिसके कारण वाटर लेवल बहुत नीचे हो जा चुका है और एक्वीफर का ही हमारा समाप्त हो चुका है, तो उसको हम और सस्टेनेबल बना सकते हैं। तो बिल्कुल सही बात है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है। सेकंड है conservation and storage of excess surface water for future requirement. Conservation and storage of excess, बिल्कुल हम वाटर का कंजर्वेशन कर सकते हैं और जो एक्सेस सरफेस वाटर है उसको हम स्टोर कर सकते हैं फ्यूचर रिक्वायरमेंट के लिए। भविष्य में अगर किसी प्रकार का रिक्वायरमेंट हुआ या सस्टेनेबल जिसको कहते हैं, सस्टेनेबल यील्ड कहते हैं या सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए हम उस वाटर को कंजर्व कर सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। थर्ड है quality of ground water can be decreased, बिल्कुल नहीं, अगर हम आर्टिफिशियल रिचार्ज टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं तो ग्राउंड वाटर का क्वालिटी पे मतलब खराब प्रभाव नहीं पड़ सकता है, उसका डिक्रीज नहीं होगा, इंक्रीज ही हो सकता है। जो वाटर नीचे परकुलेट करके जाता है और ऊपर हम फिर उसको हम ट्यूबवेल के माध्यम से या किसी और माध्यम से उसका हम यूज़ करते हैं तो उसका क्वालिटी बैड नहीं होता, उसका क्वालिटी गुड ही रहता है। और ओके दोस्तों, तो थर्ड स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। हमसे पूछा है कि कौन कौन सा टेक्निक आप इस्तेमाल कर सकते हैं या कौन कौन सा इशू आप रिजॉल्व कर सकते हैं। तो फर्स्ट एंड सेकेंड हमारा आंसर क्या होगा दोस्तों, फर्स्ट एंड सेकेंड। अब ऑल राइट, आइए देखिए इसके पीछे और एक्सप्लेनेशन देखते हैं। The artificial recharge of ground water aims at augmentation of ground water reservoir by modifying the natural movement of surface water by utilizing suitable civil construction technique. जो artificial recharge of ground water है उसका क्या एम है, तो, तो ऑगमेंटेशन, स्टीम ऑगमेंटेशन हम बताए थे दोस्तों, ये क्या है, वाटर रिचार्ज करने का एक डायरेक्ट मेथड है। हमने वाटर रिचार्ज करने का डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मेथड देखा था, जिसमें परकुलेशन के माध्यम से, फराव एंड डिच मेथड के माध्यम से, स्टीम ऑगमेंटेशन के माध्यम से, ये सब क्या था आपका डायरेक्ट मेथड था। ओके, डायरेक्ट में भी सरफेस था, सब सरफेस में क्या था, हम डिग वेल बना के, वेल बना के हम वाटर को रिचार्ज कर सकते थे, वो आपका सब सरफेस मेथड था। तो ऑगमेंटेशन के कारण से हम ग्राउंड वाटर को रिचार्ज कर सकते हैं by modifying the natural movement of surface water by utilizing sustainable civil construction technique. कुछ हम कंस्ट्रक्शन भी कर सकते हैं, जैसे डिग, डिग वेल बना सकते हैं, कुआँ बना सकते हैं, जिसके कारण हमारा वाटर रिजर्वायर या वाटर टेबल रिचार्ज हो जाए। तो सही है, ये ठीक है। नेक्स्ट है artificial recharge technique normally addresses to following issues. अगर हम आर्टिफिशियल रिचार्ज टेक्निक का यूज़ करते हैं तो ये कई सारे प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। फर्स्ट है to enhance the sustainable yield in areas where over development has, over development has depleted the aquifer. उस एरिया में सस्टेनेबल यील्ड को बढ़ाएगा, वाटर के सस्टेनेबल यील्ड को इन्हांस करेगा, जहाँ पर ओवर डेवलपमेंट के कारण, अधिक विकास के कारण वाटर टेबल या हमारा जो एक्वीफर समाप्त हो चुका है। ओके, सेकेंड है conservation and storage of excess surface water for future requirement. Future requirement के लिए जो कंजर्वेशन संरक्षण हमें हेल्प कर सकता है। ओके, और एक्सेस स्टोरेज भी हेल्प करेगा। Since these requirement often change within a season और ए पीरियड, क्योंकि ये रिक्वायरमेंट है किसी सीजन में और किसी पीरियड में समाप्त हो जाता है, तो उसको भी ये मतलब कंजर्व करेगा। जैसे आप देखते होंगे समर सीजन में, जैसे ही समर पीक पे आता है जून जुलाई के आसपास, बहुत सारे सिटी का दोस्तों, बहुत सारे जगहों का जो आपका हैंडपंप है वहाँ से पानी नहीं निकलता है, क्योंकि उन दिनों पानी पूरी तरह से वाटर टेबल बहुत नीचे जा चुका रहता है और बहुत ज़्यादा वाटर के रिक्वायरमेंट के कारण भी वाटर टेबल इतना ज़्यादा यूज होता है कि पानी वहाँ से नहीं आते रहता है। फिर बरसात के बाद वहाँ से पानी भी आने लगता है, जैसे जैसे पानी नीचे परकुलेट होके जाता है, वाटर टेबल थोड़ा बहुत रिचार्ज होता है तो पानी आने लगता है। तो सीजन पे भी डिपेंड करता है। थर्ड है to improve the quality of existing ground water through dilution. ये क्वालिटी जो ग्राउंड वाटर का क्वालिटी दोस्तों ये बढ़ेगा, ये और उसका मतलब क्वालिटी इंप्रूव करेगा, ना कि डिक्रीज करेगा। Okay, to remove bacteriological and other impurities from sewage and other waste water that water is suitable for use. और जो हमारा बैक्टीरियोलॉजिकल है या कुछ कुछ दूसरा इम्प्योरिटीज़ भी अगर वाटर के साथ मिक्स है, मिक्स है, अगर वो नीचे परकुलेट करके जाता है ग्राउंड वाटर में तो वो भी थोड़ा समाप्त हो जाता है, बहुत ज़्यादा समाप्त हो जाता है और उसका हम दोबारा रीयूज़ कर सकते हैं। ओके, हम सभी ग्राउंड वाटर जो ट्यूबवेल से वाटर निकलता है दोस्तों, उसको आसानी से बिना किसी संदेह के, बिना किसी शक के, बिना किसी प्यूरिफिकेशन से आ, उसको यूज़ करते हैं, क्योंकि हम लोग मानते हैं कि वो वाटर बहुत ज़्यादा प्योर होता है। ऑब्वियसली वो बहुत ज़्यादा प्योर होता ही है, सालों साल से लोग उसका इस्तेमाल करते आ रहा है। आजकल ना लोग घरों में वो आर ओ लगा लेता है तो कई सारा चीज़ लगा लेता है वाटर को प्योर करने का, लेकिन जो ग्राउंड वाटर है दोस्तों वो तो प्योरेस्ट है, मिनरल से भरपूर रहता है, उसमें किसी प्रकार की और आवश्यकता नहीं रहती है। देखिए, the basic purpose of artificial recharge of ground water is to restore supplies from aquifers depleted due to excessive ground water development. Basic purpose क्या है आर्टिफिशियल रिचार्ज टेक्निक बनाने का या artificial recharge of ground water का, कि उसको रिस्टोर करना है जो हमारा पानी या एक्वीफर में जो पानी खत्म हो चुका है। एक्वीफर आप समझ गए होंगे, जो वाटर रॉक्स के बीच में फंसा हुआ है या जो ग्राउंड वाटर है जो हमारा डिप्लीट कर चुका है, उसको क्या करना है, रिस्टोर करना है, उसको बढ़ाना है। Okay, next question, which of the following statement is true with regard to water on the global scale. देखिए, जो वाटर हमारे ग्लोबल स्केल में है, पूरी दुनिया में वाटर प्रेजेंट है, उसके बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही है आपको ये बताना है। फर्स्ट है, there is not enough water available per capita. प्रति व्यक्ति के लिए जितना वाटर अवेलेबल होना चाहिए क्या वो अवेलेबल नहीं है, ये आपसे पूछा जा रहा है। सेकंड है, we can not reuse water, water क्या क्या हम दोबारा इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। थर्ड है, there is a lot of water and yet there is scarcity, कि हमारे यहाँ धरती पर, पूरे धरती पर पानी तो बहुत ज़्यादा है लेकिन फिर भी स्कारसिटी है। Fourth, the total amount of water in the world is constantly decreasing in quantity. जो मतलब वाटर है टोटल अर्थ पर, उसका क्वांटिटी दिन प्रतिदिन या कह सकते हैं कि वो डिक्रीज कर रहा है। तो गलत बात है दोस्तों, जो सबसे ट्रू स्टेटमेंट हमसे ट्रू स्टेटमेंट पूछा है तो यही थर्ड है कि there is lot of water, पृथ्वी पर पानी की कमी नहीं है, पानी ही पानी है पूरी दुनिया में दोस्तों, और लेकिन फिर भी पानी का स्कारसिटी है। आप जानते हैं कि मरीन जो ओशियन में दोस्तों पानी भरा पड़ा है, 97.25% पानी ओशियन के अंदर भरा पड़ा है, लेकिन हम उस पानी का यूज़ नहीं कर सकते। क्यों? सलाइन वाटर दोस्तों, बहुत ज़्यादा सलाइन वाटर है, उसको पानी को खारा पानी हम इस, उसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। ऑल राइट, तो यही है कि पानी तो बहुत ज़्यादा है, there is lot of water yet there is scarcity, लेकिन फिर भी पानी की कमी है। देखिए, water also known as H two O is an inorganic chemical substance, it make up the majority of the hydrosphere on the earth. जो अर्थ का जो भी हाइड्रोस्फीयर है उसमें मेजर पोर्शन क्या है तो वाटर का ही है। It is present in the bodily fluids of every non living thing. जितना भी लिविंग थिंग प्रेजेंट है अर्थ पे, सबके ऑब्वियसली हमारी बॉडी के अंदर भी बहुत ज़्यादा वाटर का कंसंट्रेशन है और सारे लिविंग थिंग के अंदर वाटर तो प्रेजेंट है ही। The ocean contain रफली 96.5% of the planet's water. पूरे मतलब प्लेनेट पे, पूरे अर्थ पर जितना वाटर प्रेजेंट है उसका 96.5% तो पूरे समुद्र के अंदर ही पानी प्रेजेंट है। About 71% of the earth surface is covered with water. जो अर्थ का टू थर्ड पार्ट कहिए या 71% कहिए वो वाटर से ही कवर्ड है।
वाटर स्कारसिटी क्या है? Most of the water present on the earth is not fit for human consumption directly. Obviously water scarcity तो यही तो है, पानी की कमी की, जो बहुत ज़्यादा पानी हमारे पास अवेलेबल है लेकिन वो हमारे कंजम्पशन के लिए नहीं है, डायरेक्ट हम उसका यूज़ नहीं कर सकते हैं। The amount of water available for use is रफली point zero zero six percent of what all water found on the earth. जो हमारे पास अवेलेबल वाटर है यूज़ करने के लिए बस वो इतना ही है, point zero zero six percent. Given the abundance and renewability of water, it is difficult to imagine that we may suffer from water scarcity. The moment we speak of water shortage, we immediately associate them with the regions having low rainfall or those that are drought prone. बहुत सारा जगह जहाँ पर पानी की कमी है वो सूखाग्रस्त इलाका भी आप जानते होंगे। But water scarcity in most cases caused by, जो अधिकतर जगह पर वाटर स्कारसिटी है उसका कारण क्या हो सकता है, तो ओवर एक्सप्लॉयटेशन। सबसे ज़्यादा तो यही कारण है दोस्तों, ओवर एक्सप्लॉयटेशन, मतलब लोग ग्रीड, इतना ज़्यादा वाटर का मतलब गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसे अपने यहाँ देखिए बिहार में ही क्या हो रहा है कि जल, जब से जल नल जल योजना आया है तो लोग, सरकार तो सबके घरों में पानी लगा दिया है, लेकिन उसका सही से व्यवस्था नहीं किया है। कहीं पर लोग उस, उस पानी से अपने गाड़ी को धोते हैं, कोई अपने मवेशियों को धोते हैं, कहीं कोई खुला ही छोड़ देता है, कहीं बाहर है तो कोई देखने वाला नहीं। तो ये क्या है, वाटर का ओवर एक्सप्लॉयटेशन है, सही यूज़ नहीं हो रहा है, तो इसके कारण निश्चित है कि हमारा ग्राउंड वाटर एक्वीफर उसका डिप्लीट करेगा और वाटर स्कारसिटी की प्रॉब्लम आएगी। दूसरा एक्सेसिव यूज, थर्ड है unequal access to water among different social group. Water का जो अनइक्वल एक्सेस है, मतलब सभी को, किसी के पास बहुत ज़्यादा पानी है, जैसे बिहार में पानी की कमी नहीं है अभी तो पर्याप्त है, लेकिन आप राजस्थान तरफ चल जाए वहाँ पानी है ही नहीं। ओके, पानी है ही नहीं, लोग को दूर, बहुत दूर दूर इलाके में जाके पानी लाना पड़ता है। आपने कई जगह देखा भी होगा, महाराष्ट्र में लातूर वाटर स्कारसिटी हमेशा जूझता रहता है। जब जून मई जून पीक पे रहता है तो वहाँ का जो लातूर डिस्ट्रिक्ट है अक्सर वहाँ पर पानी की कमी दिखती है। महिलाएँ जो है कुआँ में, बहुत सारी महिलाएँ जो है वहाँ पर कुआँ के बहुत नीचे जाती है तब जाकर उसको कहीं पानी मिलता है, पीने का पानी भी वहाँ पर अवेलेबल नहीं होता है। ओके, तो ये भी अनइक्वल एक्सेस है वाटर का सब जगह। दस, there is not enough water available per capita, इसलिए पानी तो हमारे पास खूब मौजूद है, ये मतलब अवेलेबल है, ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। We can not reuse water, water का हम रीयूज़ नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं, और लेकिन ये स्टेटमेंट गलत है दोस्तों। वहाँ जो हम ऑप्शन देखे तो उसके हिसाब से there is a lot of water and yet there is scarcity, बिल्कुल पानी तो हमारे पास बहुत ज़्यादा है और कमी है, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। The total amount of water in the world is constantly decrease in quantity, मतलब क्वांटिटी में जो प्रति वर्ल्ड के अंदर जो वाटर है क्या उसका क्वांटिटी डिक्रीज कर रहा है, तो बिल्कुल गलत है, ऐसी बात नहीं है। वाटर कंजर्वेशन देखिए, water conservation is the practice of, water conservation का मतलब क्या होता है, तो इसमें आपके नॉट वेस्टिंग वाटर, आपको वाटर वेस्ट नहीं करना चाहिए, जितना यूज़ है, जितना आपके काम का है उतना ही उसका यूज़ कीजिए। यूटिलाइजिंग रिसोर्सेज रिस्पॉन्सिबली, जो भी वाटर का रिसोर्स है, संसाधन है, उसका मतलब जवाबदेही पूर्वक एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन के नाते उसका उपयोग करना चाहिए।
And restoring the ground water level, और ग्राउंड वाटर लेवल को थोड़ा रीस्टोर करना हम सब का दायित्व है। जैसे अगर हम वाटर हार्वेस्टिंग करें, रेन वाटर हार्वेस्टिंग करें दोस्तों, अगर रेनी सीजन में, तो हम बहुत सारा मतलब पानी को बचा सकते हैं, उस पानी का यूज़ कर सके हम अपने जो हमारा ग्राउंड वाटर का लेवल है, एक्वीफर का लेवल को हम मेंटेन कर सकते हैं। ओके, सस्टेनेबल यूज़ के लिए। Next, ground water gets recharge by infiltration. देखिए ग्राउंड वाटर जो हमारा इनफिल्ट्रेशन के थ्रू रिचार्ज हो जाता है सेल्फली ऑटोमेटिक एट प्लेसेस। तो ground water is stored between layers of hard rock. देखिए वो स्थान क्या है जहाँ पर जो ग्राउंड वाटर स्टोर्ड होता है लेयर्स ऑफ हार्ड रॉक के बीच के, हार्ड रॉक जो है नीचे बड़ा बड़ा चट्टानों है उनके बीच में लेयर्स में ग्राउंड वाटर जो है स्टोर है below the water table. This water known as, उस वाटर को क्या कहते हैं? अभी हम इस, इसी का चर्चा कर रहे थे दोस्तों कि जो वाटर हमारे हार्ड रॉक के बीच में, हार्ड रॉक के लेयर के बीच में स्टोर है उसको हम क्या कहते हैं? एक्वीफर कहते हैं। वही क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है तो उसको क्या कहते हैं? एक्वीफर कहते हैं। याद रखिएगा aquifer. At places the ground water stored between layers of hard rock, hard rock के बीच में के लेयर के बीच में जो वाटर स्टोर्ड है वाटर टेबल में, उसी को हम क्या कहते हैं? एक्वीफर कहते हैं। ओके, ये इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है, ध्यान रखिएगा। देखिए the ground water stored between layers of hard rock below the water table is known as aquifer. Water table के नीचे जो वाटर हमारा रॉक्स के बीच में, हार्ड रॉक्स के बीच में स्टोर है उसी को हम क्या कहते हैं? एक्वीफर कहते हैं। Aquifer is the ground water stored between layers of hard rock below the water table. Aquifer वही ग्राउंड वाटर ही है जो लेयर्स ऑफ हार्ड रॉक के बीच में स्टोर्ड है। Water in the aquifer can be usually pumped out with the help of tubewells और हैंड पंप। एक्वीफर के अंदर जो वाटर है उसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं या तो ट्यूबवेल बना के या हैंड पंप के माध्यम से उस पानी को वाटर मतलब ऊपर लाते हैं, उसका यूज़ करते हैं। It is the saturated zone beneath the water table. Water table के बीच में ये क्या है तो एक प्रकार का सैचुरेटेड जोन है। Aquifers are huge store houses of water. जैसे आपने पढ़ा होगा कि mitochondria are the power house of the cell, उसी प्रकार से है कि एक्वीफर आपका water house of the store house of water. Water का स्टोर हाउसेज अगर कोई पूछ दे बिलो द अर्थ तो वो क्या है आपका एक्वीफर है। Aquifers are huge store house of water. Hydrogeology is the study of water flow in aquifer and the characterization of aquifer. देखिए हाइड्रोलॉजी एक स्टडी है, मतलब किसके स्टडी को हम हाइड्रोलॉजी कहते हैं तो वाटर फ्लो का, एक्वीफर के अंदर जो वाटर फ्लो होता है उसके स्टडी को हम हाइड्रोलॉजी कहते हैं। और एक्वीफर के कैरेक्टराइजेशन, जो अलग अलग प्रकार का एक्वीफर हो सकता है उसका कैरेक्टराइजेशन के स्टडी को हम क्या कहते हैं, हाइड्रोजियोलॉजी कहते हैं। ओके, तो hydrogeology the study of water flow in aquifer and the characterization of aquifer. The rain water can be use to recharge the ground water. बिल्कुल रेन वाटर के माध्यम से वाटर टेबल को रिचार्ज कर सकते हैं। Ground water gets rechargely recharge by infiltration. Ground water आपका इनफिल्ट्रेशन के थ्रू रिचार्ज हो जाता है, रेन वाटर के इनफिल्ट्रेशन के थ्रू ग्राउंड वाटर हमारा रिचार्ज हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a water storage, water storage structure and can be use for ground water recharge to. इसमें से कौन है जो वाटर स्टोरेज स्ट्रक्चर है और उसका हम ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करने के लिए भी कर सकते हैं। फर्स्ट है ऑफ टेकिंग कैनल, सेकंड है ग्रोइंस, थर्ड है बंधरा और, अ, फोर्थ है स्टीलिंग बेसिन। तो देखिए दोस्तों बंधरा, जो बंधरा होता है महाराष्ट्र के आसपास, महाराष्ट्र के आसपास बंधरा एक प्रकार का डैम के आकार का ही होता है दोस्तों। इसका यूज वो लोग, अ, इरिगेशन के लिए भी करता है, सिंचाई के लिए भी करता है हम बंधरा का इस्तेमाल, और इसका हम ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करने के लिए भी इसका इस्तेमाल करते हैं। तो बंधरा, तो वाटर स्टोरेज स्ट्रक्चर, वाटर को यहाँ पर स्टोर किया जाता है और उस वाटर से इरिगेशन किया जाता है, सिंचाई का काम किया जाता है, और साथ ही साथ वाटर टेबल को रिचार्ज करने का एक बेहतरीन तरीका आपका बंधरा, ध्यान रखिएगा बंधरा। देखिए Bandhara irrigation, it is a special type of irrigation practice practised in some part of Maharashtra. Maharashtra के कुछ पार्ट में इसका इस्तेमाल किया जाता है। It can be use for ground water recharge to, ground water का रिचार्ज करने के लिए भी इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। It is essentially a minor irrigation scheme, मतलब एक छोटा माइनर स्कीम है इरिगेशन का, consisting of diversion weir walls across small streams, a small canal taking up from the US their weirs and commanding small tracts of land. मतलब वहाँ से जहाँ पानी को स्टोर किया जाता है वहाँ से एक छोटा नाला बना के उसको अलग अलग खेतों में उसको भेजा जाता है, जहाँ पर इससे इस सिंचाई के का काम किया जाता है। As per the Bandhara irrigation scheme the distance the discharge is given as discharge 1.7 litre H cubic cent cubic metre. Okay दोस्तों, तो ये कुछ है उसका डिस्चार्ज का डेटा। ग्रोइंस भी क्या होता है देखिए, groins it is also known as spurs. Groins are और spurs are constructed transverse to the river flow extending from the bank into the river. इसको भी मतलब transverse to the river flow के ट्रांसवर्स में इसको बनाया जाता है। ओके, और रिवर के किनारे ही बनाया जाता है, bank to the river. This form of river training training works perform one or more in functions such as training the river along the desired course to reduce the concentration of flow at the point of attack, creating a slack flow for slitting up of the area in the vicinity and protecting the bank by keeping the flow away from it. मतलब ये बीच के एरिया के आसपास इसको बनाया जाता है। Okay, stilling basin, stilling basin use at the end of the ogee type of weir to reduce the velocity of running water down and the weir prevent scour of the downstream channel. तो ये भी कुछ बनाया जाता है स्टिलिंग बेसिन। ओके, ये ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो हमारा जो आंसर था यहाँ पर बंधरा था। बंधरा एक प्रकार का इरिगेशन टेक्निक भी है महाराष्ट्र में और इसका इस्तेमाल ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करने के लिए भी करते हैं हम लोग। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है cooling tower is use to. Cooling tower के बारे में हमने पढ़ा भी था पहले दोस्तों, वाटर reclamation रीयूज में पढ़े थे कूलिंग टावर कि कूलिंग टावर कुछ इस प्रकार का स्ट्रक्चर होता है जहाँ थर्मल पावर प्लांट होता है दोस्तों, वहाँ पर जो वेपर के माध्यम से वाटर को, वेपर के माध्यम से जो इलेक्ट्रिसिटी पैदा किया जाता है उसके बाद उस वेपर को यहाँ लाया जाता है। बहुत ज़्यादा गर्म होता है वेपर, ऑब्वियसली बात है वेपर है तो उसको डायरेक्ट वाटर बॉडीज में नहीं छोड़ा जाता है, उसको पहले यहाँ पर कूल किया जाता है। ओके, कूल करके उसका पानी बनाया जाता है और नॉर्मल टेम्परेचर पर जो हमारा एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर कर सकते हैं या रूम टेम्परेचर, वहाँ पर इसको पानी बना के तब वाटर बॉडीज के अंदर छोड़ा जाता है।
तो कूलिंग टावर का कहाँ इस्तेमाल है, देखिए option, cool the space और रूम, रूम को ठंडा करने के लिए बिल्कुल गलत बात है। Cool the hot water coming from the condenser, बिल्कुल कंडेंसर जो हॉट वाटर आता है उसको कूल करने के लिए हम यूज़ करते हैं। फ्रीज द वाटर गलत बात है। Increase the pressure of water, ये भी गलत बात है। तो cool the water coming from the condenser, condenser thermal power plant के कंडेंसर से जो वेपर निकलता है उसको हम कूल करने के लिए कूलिंग टावर का इस्तेमाल करते हैं। देखिए the cooling tower cools the warm water discharge from the condenser, condenser से जो कूल वाटर मतलब डिस्चार्ज होता है वार्म वाटर, उसको ठंडा करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। And feed the cool water back to the condenser, this reduces the cooling water demand in the power plant. Power plant में यह मतलब इसका इस्तेमाल है। Cooling tower used at the places of scarcity water, जहाँ वाटर का स्कारसिटी है वहाँ पर कूलिंग टावर का इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि देखिए थर्मल पावर प्लांट में एक बार पानी का आपने इस्तेमाल कर लिया, वेपर बना के उसको इलेक्ट्रिसिटी पैदा कर लिया, लेकिन दोबारा फिर तो पानी की आवश्यकता है, पानी को गर्म गर्म आपको वेपर बनाना पड़ेगा, तो बार बार पानी आप कहाँ से लाइएगा, जहाँ वाटर स्कारसिटी है तो बस वो उसी वेपर को फिर से ठंडा किया जाता है और फिर से उसको और गर्म करके उसका वेपर बनाया जाता है और बार बार इसका रिसर्कुलेशन करवाया जाता है ताकि पानी की आवश्यकता कम हो, क्योंकि पानी आपके पास कम ही अवेलेबल है, स्कारसिटी है। टाइप्स ऑफ कूलिंग टावर, कुछ कूलिंग टावर टाइप्स देखिए, दो है, वेट कूलिंग टावर और दूसरा है ड्राई कूलिंग टावर। आपको बस नाम जानना है, वेट कूलिंग टावर और dry cooling tower. For cooling of room in space air, air conditioner use, मतलब रूम को ठंडा करने के लिए हम एयर कंडीशनर का यूज़ करते हैं। For the freezing of water refrigerator use, water को फ्रीज करने के लिए रेफ्रिजरेटर का इस्तेमाल किया जाता है। To increase the pressure of water pump is used, अगर वाटर का प्रेशर को अगर हमको बढ़ाना है तो हम उसके लिए पंप का यूज़ करते हैं। ओके दोस्तों, तो ये कुछ क्वेश्चन था water reuse एंड reclamation से। ओके, इसको ध्यान रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये सब क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आपको अच्छा लगा प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पेपर टू से रिलेटेड आपको पूरा प्लेलिस्ट हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है दोस्तों, वहाँ जाकर आप पेपर टू से रिलेटेड बहुत सारा वीडियोज़ हम डाल चुके हैं अभी तक। लगभग आपका सिलेबस का दोस्तों 75% चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं, क्वेश्चन के माध्यम से कंसेप्ट वगैरह सब वहीं पर डिस्कस कर दिए हैं। क्वेश्चन के माध्यम से जरूर आप उसको देखें और प्रैक्टिस करें। ओके, आपके लिए बेटर रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।